रोजगार की तलास में बाहर से आये मजदूर सर्धी से बेहाल, खुले आसमान के नीचे फुटपाथ पर सोने को मजबूर जहां से रोजगार की तलास में बाहर से आए मजदू सड़क पर खुले आसमान के नीचे, कड़कती ठंड में सोने को मजबूर सीत लहर का प्रकोप और हाल का पाने वाली सद्धी में, बेसहारा और मजदू लोग भगवान के भरोसे हैं, ठंड अपना कहर ढा रही है, इसी ब उबर से रोजगार की किलत, रोजगार को लेकर मजदूरों ने सरकार से लगाई गोहार, सरकार हैं, गरीबी खत्म करने के लिए एक से एक योजनाएं धरातर पर लाती हैं, लेकिन गरीबी खत्म नहीं होती, गरीबी खत्म हो जाता है, क्या गरीब की जान की कोई कीमत नही दुख भूंक और लाचारी से परेशान एक गरीब यही सोचता है कि कल आएगा बदलाब, बदल जाएगा ना जारा, इसी उम्मीद में फुटपात पर रात बिताते हैं, लेकिन इनको क्या पता, बदलाब तो होता है, एक सरकार जाती है, दूसरी सरकार आती है, पर गरीब ज सकेता सी रहता है, तो बही आप कहा, क्या नाम है आपका, जी, राचकुमार, कहां रहते हैं आप, नहीं, जैसे, हाँ, कहां के रहने वाले आप, अच्छा, तो यहां किसलिए रहते आप, आच्छा, मज़्दूरी करते हैं, तो ऐसी सर्दी में बच्चों को लेके परिशान नहीं होती है तो उसमें आप क्यों नहीं जाते हैं तो गवर्मेंट से कुछ कहना चाहेंगे पर सासंसे के हम लोगों के लिए कोई व्यवस्ता की जाए रोजगार की व्यवस्ता चाहेंगे या फिर बाहर भी आगर जैसे आपको रोजगार मिलता है तो आप अच्छा यह तक के कबर कर जाएं कोई तो बच्चों को परिशानी नहीं होती इसमें अपने कपरे में दाव रहें अपना गुलाडा कर रहें अच्छे बरसात में तो प्रसासंस है इसके बारे में कुछ कहना चाहेंगे आपके कैसे वस्ताइब की जाए आपके लिए विवस्ता पूरी बता दिए रोजगार की हो रहने की हो विल्गों करने के लिए इसकी बनाने बढ़ाने के लिए अब 200 रुपया में होता क्या है 25 रुपया के लिए तो बच्चे आपके नीचे ही सोते होंगे फर्ज पर तो जहांसी के अंदर ही रहते हैं या फिर कहीं और भी जाते हैं आप जहांसी रहते हैं रोज का कितना